स्त्री जा चुकी है और चंदेरी पुराण के खोए पन्नों में साफ साफ लिखा था कि स्त्री के जाते ही वो आएगा।
कौन आएगा?
वही जिसने उस वेश्या को मारकर स्त्री बनाया था, जिसे इतिहास सिर्फ एक नाम से जानता है।
Shraddha Kapoor और Rajkumar Rao की फिल्म साल अठारह में आई स्त्री देखने के बाद ये लाइन लोगों के जुबान पर चढ़ गई है। फिल्म की लास्ट सीन ऐसे मोड़ पर रुकी है कि सीक्वल आना तय था। बॉलीवुड में सीक्वल फिल्मों की लहर दौड़ रही है। एक फिल्म चल जाए तो उसका सीक्वल का लाइन लगा देते हैं और मेकर्स पैसा छापने में कोई कसर नहीं छोड़ते। थिएटर से बाहर निकलते ही जनता से दो ही सवाल पूछे जाते हैं, पहला, फिल्म कैसी थी, दूसरा, क्या इसका सीक्वल आएगा। मगर घोड़े की इस रेस में बहुत कम सीक्वल ही ऐसे होते हैं जो अपनी ओरिजिनलिटी को बरकरार रख पाते हैं। जितनी मज़ेदार और इंटरटेनिंग पहली फिल्म हो उसी लेवल की सीक्वल भी आए, ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है। मगर स्त्री टू इस स्टैंडर्ड को मेंटेन करती नजर आ रही है। अब फाइनली Shraddha Kapoor और Rajkumar Rao की much awaited film Stree two का ट्रेलर रिलीज हो गया है। सबसे पहले बात करते हैं स्त्री टू की कहानी का। पता चलता है कि स्त्री तो चली गई, मगर स्त्री को बनाने वाला sarkata bhut है जो फिर से लौट आया है। चंदेरी की लड़कियों को पकड़कर उन्हें अपने वश में कर रहा है। अब विक्की और उसके दोस्त और उसकी चोटी वाली गर्लफ्रेंड इस समस्या का निवारण कैसे करेगी। करीब दो मिनट चौवन सेकंड के इस ट्रेलर में हर सेकंड का महत्व है। अमर कौशिक ने पहली वाली स्त्री डायरेक्ट की के सीक्वल को भी अमर ने ही डायरेक्ट किया है, मगर हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स की शुरुआत की है। अगर देखा जाए तो इसके बाद इन्होंने इसी यूनिवर्स की भेड़िया भी बनाई थी। मगर कौशिक की फिल्मों की खास बात यह है कि वे कॉमेडी और हॉरर की क्वालिटी बनाए रखते हुए जरूरी बात कहने की कोशिश करते हैं। स्त्री महिला शक्तिकरण जैसी समस्याओं पर बात करती है। भेड़िया नेचर या जंगलों के संरक्षण का मसला उठाती है। इस किस्म की लिखावट और डायरेक्शन इन्हीं फिल्मों में जान डाल देती है। लिखावट से याद आया कि स्त्री टू को नीरेश भट्ट ने लिखा है।